आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The question is plants of aquatic habitat is called hydrophytes, halophytes, mesophytes and megaphytes. तो ऐसे प्लांट्स जो कि कहाँ पाए जाते हैं, एक्वेटिक हैबिटेट के अंदर पाए जाते हैं, वो प्लांट क्या होते हैं, क्या कहेंगे उनको? तो एक एक करके ऑप्शन देखें। हैलोफाइट्स क्या होते हैं सबसे पहले, तो plant which grows only in और ऑन वाटर, जो कि सिर्फ हमारे कहाँ ग्रो करेंगे, वाटर के अंदर ग्रो करते हैं, या हम बोल सकते हैं एक्वेटिक हैबिटेट्स के अंदर ग्रो करते हैं, which live completely और पार्शियली सबमर्ज्ड इन वाटर। तो इस तरह के जो प्लांट्स होते हैं वो हमारे हाइड्रोफाइट्स कहलाएंगे। तो हमारा एग्जाम्पल लें, हम पॉन्ड वीड्स का एग्जाम्पल ले सकते हैं और हम रीड्स का एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन ऑब्वियसली यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाइड्रोफाइट्स होगा, जो कि एक्वेटिक हैबिटेट्स के अंदर रहेंगे। देन सेकंड दिया गया हैलोफाइट्स। अब हैलोफाइट्स क्या होते हैं हमारे, सॉल्ट टॉलरेंट प्लांट होंगे, जो कि हमारे सॉल्टी इन्वायरमेंट के अंदर प्लांट्स पाए जाते हैं, वो हमारे हैलोफाइट्स कहलाएंगे। ओके, और waters of high salinity, high salinity, salinity की कंडीशंस के अंदर ये प्लांट हमारे सरवाइव करेंगे। मीजोफाइट्स देखें, a plant needing only a moderate amount of water, तो वो प्लांट जिसको सिर्फ मॉडरेट अमाउंट में वाटर की ज़रूरत होती है वो हमारे मीजोफाइट कहलाते हैं। तो ये भी हमारा गलत होगा। देन उसके बाद दिया गया है मेगाफाइट्स, तो ये भी हमारा गलत है। मेनली वाटर की कंडीशंस देखें तो उसके अकॉर्डिंग प्लांट्स को तीन क्लासेस के अंदर डिवाइड किया गया है, सॉरी तीन कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया है। नंबर फर्स्ट हो जाएगी हमारी जीरोफाइट्स, जो कि बिल्कुल हमारे जो डेजर्ट्स हैबिटेट होते हैं वहां पर रहेंगे, जहाँ पे वाटर बहुत ही कम होगा, वो हमारे जीरोफाइट्स होंगे। हाइड्रोफाइट्स जो कि सिर्फ अडप्टेड होते हैं, किसके लिए, एक्वेटिक एनवायरनमेंट के लिए, एक्वेटिक हैबिटेट्स के लिए। और मीजोफाइट जिनको मॉडरेट अमाउंट में वाटर की जरूरत होती है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होगा फर्स्ट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।